MEHAK CULTURAL FORUM ਦੀ ਸਾਰੀ ਟੀਮ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚ ਰੁਕਾਵਟ ਨਾ ਬਣਦੇ ਹੋਏ ਮੈਂ ਸੱਦਾ ਦੇਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਡਾਕਟਰ ਨਾਸਿਰ ਨਕਵੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ, ਜੋ ਹੁਣ ਮੁਸ਼ਾਇਰਾ ਦੀ ਨਿਜ਼ਾਮਤ ਕਰਨਗੇ। ਔਰ ਡਾਕਟਰ ਨਕਵੀ ਸਾਹਿਬ ਕਿਸੇ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਦੇ ਮੁਹਤਾਜ ਨਹੀਂ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਾਇਨਾਜ਼ ਹਸਤੀ ਨੇ Patiala ਦੀ। ਉਰਦੂ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਹੈ। ਸੋ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਅਬ ਆਪਕੇ ਹਵਾਲੇ ਹੈ ਜਨਾਬ ਡਾਕਟਰ ਨਕਵੀ ਸਾਹਿਬ। Thank you.
काबिल ताज़ीम जनाब शकील अहमद साहब, साबिक़ मरकज़ी वज़ीर, काबिल फ़ख्र शख्सियत, हिंदुस्तान को ऐसे रहनुमाओं पर नाज़ है, हमारे दरमियान तशरीफ़ लाए। MEHAK CULTURAL FORUM की जो ये महक, अदबी महक, तहज़ीबी महक आप तक पहुंचती है, उसकी सरपरस्ती शुरू से ही जनाब इज़हार आलम साहब फरमा रहे हैं। हमें नाज़ है उनकी ज़ात पर भी, उनकी शख्सियत पर भी, उनकी रहनुमाई पर भी। मैडम फरज़ाना आलम मलेरकोटला की एम एल ए हैं और हुकूमत पंजाब में बहुत अहम ओहदे पर हैं। मेरे लिए मेरी भाभी हैं, मैं सलाम पेश करता हूँ। इनकी शफ़क़तें, इनकी दुआएं इस मुशायरे को मिलती हैं, हमेशा इस मुशायरे में शरीक रहती हैं। जनाब बिट्टू साहब मेंबर पार्लियामेंट हैं और मुझे ऑनरेबल हैं, मुझे बहुत खुशी है कि वो तशरीफ़ लाए। और आज बिट्टू साहब आपको देख के आपके दादाजी याद आ गए कि जब सरदार बेअंत सिंह साहब के साथ हमने उन्नीस सौ पचानवे में इसी Patiala की सरज़मीन पर एक इंटरनेशनल मुशायरा उनकी सरपरस्ती में किया था। इतना बड़ा मुशायरा मेरे ख्याल से अभी पंजाब की तारीख़ में नहीं हुआ, जब सरदार बेअंत सिंह तशरीफ़ लाए थे और बहुत शानदार। काबिल फ़ख्र महारानी Patiala भी हमारे बीच तशरीफ़ ले आई, मैं उनका भी welcome करता हूँ। महारानी साहिबा की शख्सियत किसी तारुफ़ की मोहताज नहीं है। महारानी साहिबा हमारे लिए बाइस फ़ख्र हैं और वो भी सेंटर की मिनिस्टर रही हैं। मैं उनका इस्तकबाल करता हूँ मैं MEHAK CULTURAL FORUM की तरफ से। मैडम, आपका आना हमारे इस मुशायरे की इज़्ज़त को बढ़ा देगा। के के शर्मा साहब हमारे Patiala Congress के रूह रवां हैं, वो हमारे बीच तशरीफ़ फरमा हैं। कबीर भाई यहाँ बैठे हुए हैं और मेरे बहुत से अच्छे दोस्त यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं। अवतार सिंह साहब, आपका तो क्या कहा जाए, बहरहाल आपकी ज़ात पे भी हमें नाज़ है। दोस्तों, मुशायरा शुरू करने से पहले मैं आज ये अर्ज़ करूं कि आज पंजाब में पंजाबी ज़ुबान व अदब के लिए मातृभाषा दिवस है। आज पंजाबी का मातृभाषा दिवस है, जिसके लिए पंजाबियत की महक के लिए इस स्टेज से MEHAK CULTURAL FORUM की जानिब से पंजाब वासियों को मुबारकबाद पेश करना अपना फ़र्ज़ समझता हूँ।
महारानी साहिबा की खिदमत में अब जब महक कल्चरल फोरम का प्रोग्राम है तो महक के साथ ही उनको भी एक गुलदस्ता पेश करना है। मैं गुजारिश, एक मेमेंटो भी पेश किया जाना है और एक गुलदस्ता भी। महारानी साहिबा की ज़ात, कम लफ्ज़, शख्सियत बहुत बड़ी। वज़ू नहीं करते हम तेरी गुफ्तगू नहीं करते। आइए इस सिलसिले को बढ़ाएं और मैं समझता हूँ कि शख्सियात की बहुत तारीफ़ हो चुकी, आज पंजाब की तारीफ़ होनी चाहिए। पंजाबी मातृभाषा दिवस है। पंजाबी ज़ुबान पंजाबी ज़ुबान सिर्फ पंजाबी ज़ुबान ही नहीं बल्कि एक पंजाबी तहज़ीब है और इसी की शाखें उर्दू भी हैं, इसी की शाख हिंदी भी है। और हमारे इस नॉर्थ इंडिया में जितनी ज़बानें बोली जाती हैं वो पंजाब ही से ताल्लुक़ रखती हैं। उर्दू भी यहीं पैदा हुई और पंजाबी उन सब की माँ है। सलाम उस पंजाबी को, पंजाबियत को कि जिसने हिंदुस्तान की हमेशा हिफाजत की। सलाम उस पंजाब को जो हमारे हिंदुस्तान अगर जिस्म है तो वो उसका सर है। का मंजर पंजाब, वरक वरक हर राही का रहबर पंजाब, सतर सतर अपने में एक लश्कर पंजाब, हिंद अगर है जिस्म तो उसका सर पंजाब, हिंद अगर है जिस्म तो उसका सर पंजाब, कदम कदम है नक्शे वफा इस धरती पर, उर्दू ने भी जन्म लिया इस धरती पर। और कहता हूँ कि सजदा गहे अखलाक व मुरव्वत है पंजाब, नाशिर अपनी कौम की अज़मत है पंजाब, अपना निशान है अपनी शुजाअत है पंजाब, यानी जफ़ा केशी की अलामत है पंजाब। बन के दुआ होठों पे यही फरियाद रहे, अमन व अमा इस धरती पर आबाद रहे। ये मुशायरे अमन व अमान के लिए, शांति के लिए मुशायरे होते हैं, हर किस्म के तास्सुब को ख़त्म करने के लिए मुशायरे होते हैं, ज़हनों को रोशन करने के लिए मुशायरे होते हैं। और ये पंजाब हर जानिब तनवीरें ही तनवीरें हैं, बिखरी हुई सी ख्वाबों की ताबीरें हैं, बुल्ले शाह के नग़मों की तासीरें हैं, इसकी वारिस इसकी अपनी हीरें हैं। हर दुख सुख हर चूल्हा चौका सांझा है, जो पंजाबी है वो खुद में रांझा है। हर दुख सुख हर चूल्हा चौका सांझा है, जो पंजाबी है वो खुद में रांझा है। और इस इस धरती में लोबानों की खुशबू है, गीतों की और मुस्कानों की खुशबू है, दानाओं की और दानों की खुशबू है, कैसे कैसे इम्कानों की खुशबू है। प्यार का नगमा सबने मिलकर गाया है, अव्वल अल्लाह ही का नूर पाया है।
आइए आज के इस मुशायरे में MEHAK CULTURAL FORUM का के मुशायरे की ये सत्तरवीं सालगिरह है। जब ये सदी शुरू हुई थी तो MEHAK CULTURAL FORUM ने तहज़ीब और अदब और ज़ुबान के हवाले से एक कसम ली थी कि हम हर साल आज़ादी के मौके पर, जनवरी के मौके पर और पंद्रह अगस्त के मौके पर मुशायरा करेंगे। लेकिन दो मुशायरे तो नहीं हो पाए, एक मुशायरा बहरहाल हमारा जारी और सारी है और इन मुशायरों की सरपरस्ती हमारे प्रोफेसर हंसराज साहब फरमाते रहे। हंसराज गुप्ता साहब बहुत अजीम शख्सियत, फ्रीडम फाइटर थे, शायर थे और अल्लामा इकबाल के भी ऐसे दीवाने नरेश साहब उन्हीं के नूर नज़र हैं। मैं सलाम पेश करता हूँ। आज के इस मुशायरे में जो शुअरा हमारे दरमियान तशरीफ़ लाए हैं, हमेशा हमने क्वालिटी पर ध्यान दिया, क्वांटिटी पर नहीं दिया कि बहुत से शुअरा को बुलाया जाए। एक ही शायर हो लेकिन शायर हो। इस मुशायरे में हमने निदा फ़ाज़ली साहब को बुलाया और निदा फ़ाज़ली साहब जिनका बड़ा मशहूर शेर, कभी किसी को मुकम्मल जहाँ नहीं मिलता, कभी ज़मीन कभी आसमां नहीं मिलता। पिछले दिनों हमसे रुखसत हुए, हमने इस मुशायरे में उन्हें खिराज अकीदत पेश किया और हमारे ज़ुबैर रिज़वी साहब भी इस मुशायरे में मुस्तकिल आते रहे। परसों दिल्ली के एक सेमिनार में ALL INDIA RADIO के वो स्टेशन डायरेक्टर थे, तकरीर कर रहे थे, तकरीर करते करते बैठ गए और उसी वक्त उनका इंतकाल हुआ। बहरहाल हम उनको भी सलाम पेश करते हैं और उनका एक शेर याद आ रहा है कि दीवार क्या गिरी मेरे कच्चे मकान की, दीवार क्या गिरी मेरे कच्चे मकान की, लोगों ने मेरे सहन में रास्ता बना लिया। और उनकी नज़्म बहुत मशहूर हुआ करती थी, आपने सुनी होगी, ये है मेरा हिंदुस्तान मेरे सपनों का जहान, इससे प्यार मुझको। बहरहाल हम अपने जो शुअरा हमारे दरमियान से चले गए उन्हें भी सलाम पेश करते हैं। आज के इस मुशायरे में जो सबसे बड़ा अट्रैक्शन, सबसे बड़ी कशिश का सबब हमारे अजीम शायर जनाब हसन कमाल साहब, इतनी अजीम शख्सियत हसन कमाल साहब जिनका ताल्लुक़ लखनऊ से, बम्बई से वाबस्तगी। आ रहे हैं हसन कमाल साहब, जितनी देर मैं तारुफ देता रहूँ आप उनका इस्तकबाल करें। हसन कमाल साहब ये वो हैं, दिल की ये आरज़ू है कोई दिलरुबा मिले, उनका ये गीत निकाह का गीत आपने सुना होगा, दिल के अरमा आंसुओं में बह गए, क्या क्या खूबसूरत गीत इन्होंने लिखे। उन ऐसी ऐसी फिल्में हिंदुस्तान को दी, तवाइफ, मजदूर, कसम सुहाग की, दिल की आरज़ू और निकाह जैसी कामयाब फिल्मों के नगमा निगार हमारे दरमियान यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं। मैं इस्तकबाल करता हूँ न सिर्फ Patiala की जानिब से बल्कि पूरे पंजाब की जानिब से। जिन हालात में आप आप Patiala तशरीफ़ लाए हैं, आपका बेहद शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। इनके बाद दूसरे हमारे बहुत मोहतरम शायर जनाब राजेश रेड्डी। राजेश रेड्डी साहब भी मुंबई से हमारे दरमियान तशरीफ़ लाए हैं। मैं राजेश रेड्डी, प्रज्ञा विकास मुंबई, आइए, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। कार्ड में जो हमने नाम दिए थे तो उसमें से तीन चार शुअरा इस वजह से नहीं आ पाए कि हरियाणा का जो वाक़या है और इस वक्त रास्ते बिल्कुल मखदूश हुए हैं। बॉम्बे तक हमारे, दिल्ली तक हमारे शुअरा पहुंच गए। हमारे शकील आज़मी साहब आ रहे थे और जौहर कानपुरी, उन्होंने दिल्ली से माजरत की कि कोई यहाँ जिन ट्रेन से हमने रिज़र्वेशन कराया था वो कैंसिल हैं। बहरहाल हम दुआ करते हैं इस मुशायरे में कि हरियाणा में अमन सुकून हो और न सिर्फ हरियाणा में बल्कि पूरे हिंदुस्तान में अमन सुकून हो और हमारा मुल्क तरक्की करता रहे। ये जितनी दहशतगर्दियाँ या जितनी बेचैनियाँ हैं वो ख़त्म हों। यही मुशायरों में मैं समझता हूँ कि मुशायरा जिस वक्त होता है वो एक मंदिर भी हो जाता है, एक मस्जिद भी हो जाता है, एक गुरुद्वारा भी हो जाता है, जहाँ मिल के हम एक दुआ करते हैं कि हमारे मुल्क में अमन सुकून रहे। इनके बाद हमारे बीच जो तशरीफ़ लाए हैं बहुत मुमताज़ शायर, लखनऊ की सरज़मीन के शायर जनाब तारिक कमर साहब, नई नस्ल के नुमाइंदा शायर और ETV Urdu के बहुत सीनियर ऑफिसर। मैं गुजारिश कर रहा हूँ जनाब तारिक कमर साहब से कि वो तशरीफ़ लाएँ। मैं कभी तुझसे बेखबर न हुआ, कोई आंसू इधर उधर न हुआ। इतने खूबसूरत शेर कहने वाले शायर जनाब कमर तारिक साहब हमारे बीच तशरीफ़ ले आए हैं। इनके अलावा हमारे दरमियान तशरीफ़ लाए हैं जनाब खुर्शीद हैदर मुजफ्फर नगरी। खुर्शीद मुजफ्फर नगरी तरन्नुम के बहुत उम्दा शायर, दूरदर्शन से बल्कि जितने भी चैनल्स हैं उनसे आप उनका कलाम सुनते रहते हैं। हमारे बीच वो तशरीफ़ लाए, हमने आज उनसे गुजारिश की थी। और इनके साथ एक शायर तशरीफ़ लाए हैं, मैं उनसे मजाक कर रहा था, हास्य व्यंग के शायर हैं जनाब बरकत हॉलट। हॉलट लफ्ज़ मर गया था, इन्होंने अपने मिजाज से ज़िंदा कर लिया, बेवकूफ़ को कहते हैं हॉलट। तो मैं गुजारिश कर रहा हूँ बरकत हॉलट साहब से, बहुत ही उम्दा शायर हैं, आप देखिए अंदाज़ भी इनका अपना है, और जिस वक्त ये यहाँ आएंगे तो जितनी आपकी टेंशन है जहन की वो दूर हो जाएगी। बरकत हॉलट साहब हमारे दरमियान तशरीफ़ ले आए हैं। और एक खूबसूरत नौजवान शायर, शक्लन बुज़ुर्ग है लेकिन शक्लन बुज़ुर्ग है लेकिन अमलन बहुत बच्चा है, वो हैं जनाब सरदार पंछी, शिरोमणि साहित्यकार सरदार पंछी साहब से मेरी गुजारिश है। बहुत ही अच्छे शायर हैं और क्योंकि पहली सफ़ में हमारी सियासत के नुमाइंदे हजरात यहाँ शुअरा ये हजरात बैठे हुए हैं, मैं इनसे ये कहूँगा, मैं उनका एक शेर पेश करता हूँ, लेकिन ये हजरात न सुने, पीछे के हजरात सब सुन लें। हाथ तो बेशक मिलाएं हर सियासतदान से आप, लेकिन उसके बाद अपनी उंगलियां गिन लीजिए। ये शकील, ये हमारे सरदार पंछी का बहुत मशहूर शेर है, वो हमारे दरमियान तशरीफ़ ले आए हैं, मैं उनका इस्तकबाल करता हूँ। पंजाब के इस वक्त उर्दू के सीनियर मोसर डॉक्टर सतीश वर्मा साहब, मैं उनका इस्तकबाल कर रहा हूँ। बहुत ही मोहतरम शायर, पंजाबियत की रूह हैं और एक एम्बेसडर हैं वो ज़ुबान व अदब के। मैं उनसे गुजारिश कर रहा हूँ कि तशरीफ़ लाएँ ताकि ये मुशायरा पंजाबी भी रहे, उर्दू भी रहे, हिंदी भी रहे, हिंदुस्तानी ज़ुबान का मुशायरा बना रहे। प्रोफेसर सतीश वर्मा साहब। इनके बाद मुशायरे में हमारे Patiala से जो नुमाइंदगी कर रहे हैं वो हैं Parvindar Shokh साहब, नई नस्ल के नुमाइंदा शायर जनाब Parvindar Shokh साहब। और मेरे ख्याल से अब हाँ, जनाब नफस अंबालवी, अम्बाला से हरियाणा की सरज़मीन से नुमाइंदगी करने के लिए हमारे बीच में तशरीफ़ लाए हैं जनाब नफस अंबालवी साहब। मैं उनकी खिदमत में गुजारिश कर रहा हूँ तशरीफ़ लाएं। और इस तरह ये मुशायरा साउथ इंडिया, नॉर्थ इंडिया और तमाम सूबों की नुमाइंदगी करता हुआ, ये वो शुअरा हैं जो पूरे दुनिया में हमारे हिंदुस्तान की नुमाइंदगी करते हैं। मैं डॉक्टर नरेश साहब को, MEHAK CULTURAL FORUM को मुबारकबाद पेश करता हूँ। और क्योंकि हमारी महारानी साहिबा यहाँ बैठी हुई हैं, उनकी सरपरस्ती भी हमें हासिल रहती है, हमें नाज़ है उनकी ज़ात पर। आ, सियासत अपनी जगह, लेकिन तहज़ीब, अदब और यहाँ की कदरों की जो नुमाइंदगी मैडम करती हैं, महारानी साहिबा फरमाती हैं, हमें उस पर नाज़ है। मैं सलाम पेश करता हूँ। हमारे Patiala की सरज़मीन अमन व अमान की सरज़मीन है। और जहाँ मैंने शुअरा का इस्तकबाल किया, जहाँ मैंने अपने मेहमानों का इस्तकबाल किया, उन मेहमानों में हमारे Patiala के ऑडियंस के अलावा जो मलेरकोटला से हज़रात तशरीफ़ लाए हैं, मैं उनको भी सलाम पेश करता हूँ। ये उनकी मोहब्बत है अदब के लिए, उर्दू के लिए, ख़ास तौर से उर्दू एकेडमी के सेक्रेटरी प्रोफेसर डॉक्टर मंजूर साहब भी यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं और वक्फ बोर्ड के भी यहाँ ज़िम्मेदारान यहाँ मौजूद हैं। ये मोहब्बत है आपकी उर्दू की कि जो आप यहाँ तशरीफ़ लाए। अब मैं बग़ैर किसी ताख़ीर के, क्योंकि बहुत देर हो चुकी है, मुशायरे का आगाज़ करता हूँ। मैं आ, सभी शुअरा यहाँ तशरीफ़ लाएँ। शुअरा की फ़हरिस्त में अगर आप चाहें तो मुझ नासिर नकवी को भी शामिल कर लीजिए, मैं भी उसमें <laughs> शामिल हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। और अब इस मुशायरे को शुरू करते हैं। शुरू जो हमारी तहज़ीब है, हमारे इस मुशायरे में Parvindar Shokh साहब बहुत ही अच्छे शायर जो हमारी सरज़मीन की नुमाइंदगी कर रहे हैं। और आप ये देखें कि हमारे यहाँ शकील भाई बतौर ख़ास आपको ये जान के खुशी होगी कि Patiala में आम तौर पर यह ख़्याल किया जाता है कि ये पंजाब जो है अब क्योंकि मुसलमान नहीं रहे और यहाँ शायद उर्दू ख़त्म हो गई होगी, ऐसा नहीं है। मैं एक प्रोफेसर हूँ यूनिवर्सिटी का, अभी जामिया में मैं गया था एक वाइवा लेने, वहाँ मैंने जब सुना कि वहाँ 27 लोग उर्दू में पीएचडी कर रहे हैं तो मुझे इस बात पे फ़ख्र हुआ कि पंजाबी यूनिवर्सिटी में 28 लोग पीएचडी कर रहे हैं और यहाँ एक बड़ी तादाद उर्दू की है। और यहाँ हमारे पास सर्टिफिकेट कोर्स भी है, डिप्लोमा कोर्स भी है, एमए भी है, मलेरकोटला में भी हमारे तालीम का सिलसिला जारी है। और इसमें जहाँ आम तौर पे जहनों में ये ख्याल है कि उर्दू मुसलमानों से जुड़ गई, ज़ुबान कभी किसी मज़हब की नहीं होती। हमें मैं ये भी बताते हुए फ़ख्र महसूस कर रहा हूँ कि हमारे सतीश वर्मा साहब यहाँ बैठे हुए हैं कि पंजाबी डिपार्टमेंट में हमारे पास 40 बच्चे इस वक्त उर्दू पढ़ रहे हैं और 40 में एक भी मुसलमान नहीं है। तो यह है उर्दू से मोहब्बत, यह है उर्दू की कशिश। जिस ज़ुबान की ये कशिश हो, ये पंजाब में पैदा हुई। पंजाबी अपनी ज़ुबान की हिफाजत करते हैं, अपनी तहज़ीब की हिफाजत करते हैं, अपनी रिवायतों की हिफाजत करते हैं। आइए उसी सिलसिले को आगे बढ़ाएं और इसकी ज़िंदा सबूत पेश करूं। बहुत ही मोहतरम शायर जनाब Parvindar Shokh, Patiala की सरज़मीन के बेहतरीन शायर, उनका इस्तकबाल उनके ही शेर से। नाम उसका लिख के जब कागज़ पे फेरी उंगलियां, देर तक खुशबू न हाथों से गई उस शख्स की। ये खूबसूरत शेर, पांच उनके शेरी मजमुए, आगाज़, सफ़र, मंजिलें, गुफ्तगू, मोहब्बत जैसे शेरी मजमुओं के खालिक। मेरी गुजारिश है Parvinder, Parvindar Shokh से कि तशरीफ़ लाएं और हमें अपने कलाम से नवाजें।
मुशायरे का आगाज़ करने के लिए लोकल शायर Parvindar Shokh आपके रूबरू है। आगाज़ कर रहा हूँ एक मतला और एक शेर से कि चलो माना कि गम हर समत दिल के आशियाँ में है, चलो माना कि गम हर समत दिल के आशियाँ में है, बड़ा ही लुत्फ़ लेकिन प्यार के इस इम्तिहान में है। और डॉक्टर नरेश बैठे हैं, उर्दू ज़बान से इनकी मोहब्बतों को सलाम करता हूँ और इसी हवाले से एक शेर आपकी नज़र। चलो माना कि गम हर समत दिल के आशियाँ में है, बड़ा ही लुत्फ़ लेकिन प्यार के इस इम्तिहान में है। अगर चाहो किसी से पूछ कर तस्दीक भी कर लो, नफासत शोख जितनी है फ़कत उर्दू ज़बान में है।
अगर चाहो किसी से पूछ कर तस्दीक भी कर लो, नफासत शौक जितनी है वो सब उर्दू ज़बान में है। और चंद अशार आपकी नज़र कि सफ़र में दूसरों को जो अकेला छोड़ जाता है, सफ़र में दूसरों को जो अकेला छोड़ जाता है, फिर उसके बाद उसका साथ साया छोड़ जाता है। और यहाँ माँ बाप बेटे के लिए सब छोड़ देते हैं, बड़ा होते ही लेकिन उनको बेटा छोड़ जाता है। और मैं मैं अपने आंसुओं से वो समंदर रोज़ भरता हूँ, मैं अपने आंसुओं से वो समंदर रोज़ भरता हूँ, लेकिन हर रोज़ वो मुझको ही प्यासा छोड़ जाता है। और एक मतलब कुछ शेर आपकी नज़र कि मेरे अंदर सहर शब गम खुशी क्या क्या नहीं रहता, मेरे अंदर सहर शब गम खुशी क्या क्या नहीं रहता, तभी तो हो के भी तन्हा मैं अब तन्हा नहीं रहता। मेरे अंदर सहर शब गम खुशी क्या क्या नहीं रहता, तभी तो हो के भी तन्हा मैं अब तन्हा नहीं रहता। कभी हंस हंस के मिलना तो कभी नाराज़ हो जाना, कभी हंस हंस के मिलना तो कभी नाराज़ हो जाना, मिजाज हुस्न मौसम की तरह इकसा नहीं रहता। कभी हंस हंस के मिलना तो कभी नाराज़ हो जाना, मिजाज हुस्न मौसम की तरह इकसा नहीं रहता। और लगे जब फैलने शाखें हदों को तोड़कर इसकी, लगे जब फैलने शाखें हदों को तोड़कर इसकी, फिर उसके बाद कद उस पेड़ का ऊंचा नहीं रहता। और चंद अशार आपकी नज़र। वो लोग जिनको झूठ से फुर्सत नहीं मिली, वो लोग जिनको झूठ से फुर्सत नहीं मिली, उनको मलाल ये है कि जन्नत नहीं मिली। वो लोग जिनको झूठ से फुर्सत नहीं मिली, उनको मलाल ये है कि जन्नत नहीं मिली। सींचा है हमने खून से हर एक शेर को, सींचा है हमने खून से हर एक शेर को, यूं ही हमें मुफ्त में शोहरत नहीं मिली। और दुनिया के काम शौक सभी रह गए धरे, दुनिया के काम शौक सभी रह गए धरे, हमको तेरे ख्याल से फुर्सत नहीं मिली। और मशक्क़त से बनाए जो वो मंजर टूट जाते हैं, मशक्क़त से बनाए जो वो मंजर टूट जाते हैं, अना जब हद से बढ़ जाए तो फिर घर टूट जाते हैं।
मशक्क़त से बनाए जो वो मंजर टूट जाते हैं, अना जब हद से बढ़ जाए तो फिर घर टूट जाते हैं। इन्हें नाजुक समझने की कभी भी भूल मत करना, इन्हें नाजुक समझने की कभी भी भूल मत करना, गुलों की जद में आ जाएं तो पत्थर टूट जाते हैं। और ज़रा ये बात कोई शोख कातिल से मेरे कह दे, ज़रा ये बात शोख कोई कातिल से मेरे कह दे, जिगर फौलाद हो जाए तो खंजर टूट जाते हैं। और एक मतलब और दो शेर और अर्ज कर रहा हूँ कि कुछ ना पूछो हमको क्या क्या इम्तिहान देने पड़े, कुछ ना पूछो हमको क्या क्या इम्तिहान देने पड़े, बात सच की थी मगर झूठे बयां देने पड़े। कुछ ना पूछो हमको क्या क्या इम्तिहान देने पड़े, बात सच की थी मगर झूठे बयां देने पड़े। और ऐश करने को जगह दरकार थी एक शहर में, ऐश करने को जगह दरकार थी एक शहर में, इसलिए सारे गरीबों को मकान देने पड़े। ऐश करने को जगह दरकार थी एक शहर में, इसलिए सारे गरीबों को मकान देने पड़े। तब ये समझे शोख एक टुकड़ा ज़मीं की अहमियत, तब ये समझे शोख एक टुकड़ा ज़मीं की अहमियत, जब हमें बदले में इसके आसमां देने पड़े। और आखिर में एक गज़ल के चंद अशार मतलब पेश कर रहा हूँ कि उसे ये बदगुमानी है कि वो क्या क्या नहीं करता, उसे ये बदगुमानी है कि वो क्या क्या नहीं करता, वो वादा कर तो लेता है मगर पूरा नहीं करता। और फसादों में जो शामिल हैं वो मोहरे हैं सियासत के, फसादों में जो शामिल हैं वो मोहरे हैं सियासत के, खुद अपने आप कोई भी यहाँ दंगा नहीं करता। शुक्रिया सर।
वाह वाह वाह।
फसादों में जो शामिल हैं वो मोहरे हैं सियासत के, खुद अपने आप कोई भी यहाँ दंगा नहीं करता। और मुझे मुझे मंजूर है बीमार रहना उम्र भर यूं ही, मुझे मंजूर है बीमार रहना उम्र भर यूं ही, वो जब तक हाथ से छूकर मुझे अच्छा नहीं करता।
वाह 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 वाह, बहुत अच्छे, वाह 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 वाह। वाह वाह वाह,
मुझे मंजूर है बीमार रहना उम्र भर यूं ही, वो जब तक हाथ से छूकर मुझे अच्छा नहीं करता। वो जो लिखता हूँ वो होता है फ़कत तस्कीन की खातिर, मैं अपनी शायरी का शहर में सौदा नहीं करता।
अच्छा है।
जो लिखता हूँ वो होता है फ़कत तस्कीन की खातिर। मैं अपनी शायरी का शहर में सौदा नहीं करता और मैं सारे कागज़ों पर एक मिसरा लिख के रखूँगा। मैं सारे कागज़ों पर एक मिसरा लिख के रखूँगा, वो जब तक आके मेरे शेर को पूरा नहीं करता।
वाह।
मैं सारे कागज़ों पर, मैं सारे कागज़ों पर एक मिसरा लिख के रखूँगा, वो जब तक आके मेरे शेर को पूरा नहीं करता।
मैं सारे कागज़ों पर
और मक्ता अर्ज़ कर रहा हूँ कि चलो माना कि अपनी अहमियत है शौक दौलत की। चलो माना कि अपनी अहमियत है शौक दौलत की, ज़माने में मगर हर काम ही पैसा नहीं करता। और मुझे मंजूर है बीमार रहना उम्र भर यूं ही, वो जब तक हाथ से छू कर मुझे अच्छा नहीं करता।
वाह वाह वाह, क्या कहने हैं परमिंदर, वाह वाह। जनाब Parvindar Shokh साहब अपने कलाम से नवाज रहे थे। भाई इसकी आवाज़ थोड़ी सी बढ़ा दीजिए ताकि मज़ा भी आए या मुझे भी निज़ामत करने का। यहाँ रेडियो वाले भी बैठे हैं, मैं भी All India Radio से ही रहा हूँ, मुझे मालूम है आवाज़ का वॉल्यूम कहाँ होता है।